Welcome बडी। अगर आप जो है वो joint C S I R U G C NET की जो है अगर आप फॉर्म भर रहे हो तो इसमें जो है वो अगर आप जो है वो EWS कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपको जो है वो टेन परसेंट रिजर्वेशन का बेनिफिट मिलता है और साथ ही जो है वो थोड़ी कम मार्क्स में भी जो है वो आपकी सिलेक्शन के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो उसके लिए जो है वो आपको प्रोवाइड करना पड़ेगा EWS certificate. और यहाँ पे जो है वो आप इसके अगर पेज नंबर 26 पे आएंगे तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा कि आप सभी को जो है वो आपका जो है वो कैटेगरी सर्टिफिकेट प्रोवाइड करना पड़ेगा जब जो है वो फाइनल आप जो है वो मीन्स इंस्टीट्यूट पे जो है वो आप रिपोर्ट करोगे तो। ओके, तो यहाँ पे आप देखोगे तो हाँ, यहाँ पे देखोगे आपको तो जो है वो कैटेगरी सर्टिफिकेट जो है वो यहाँ पे पहले जो है वो अपलोड करना पड़ेगा। देखो आप, category certificate to be uploaded if applicable, file size 50 K B to 300 K B in P D F format. Okay, तो अगर जो है वो PDF आपको अपलोड करने का ऑप्शन रहता है तो उस केस में आपको जो है वो अपना कैटेगरी सर्टिफिकेट अपलोड करना पड़ेगा PDF format में। तो ये जो है वो आपके पास होना चाहिए। ओके, और अगर जो है वो मैं बात करूँ कि क्या-क्या गाइडलाइंस रहती हैं इसके रिगार्डिंग, तो यहाँ पे जो है वो आपको बहुत डिटेल में जो है वो नहीं बताया गया है। यहाँ पे सीधा क्या लिखा गया हुआ है देखेंगे आप ध्यान से, provision of reservation for candidates belonging to E W S, O B C, S C S T, P W D will be as per government of India instruction issued from time to time. तो इसमें जो है वो गाइडलाइंस यहाँ पे स्पेसिफिकली पूरा बहुत मेंशन नहीं है, लेकिन मैं आपको ब्रीफली जो है वो बता देता हूँ कि आपके पास EWS certificate जो है वो 1 अप्रैल 2022 के बाद का होना चाहिए। ओके, तो इस बात को आप लोग ध्यान रखें कि आपका सर्टिफिकेट जो है वो 1 अप्रैल 2022 के बाद का सर्टिफिकेट इशू हो तो आपको जो है वो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन अगर आपके पास सर्टिफिकेट नहीं है तो आप न्यू सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई कर दें, या फिर आपके पास इससे पहले का सर्टिफिकेट है तो भी आप न्यू सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई कर दें ताकि आपको बाद में कोई भी इशू ना हो। ओके, इसके रिगार्डिंग मैंने एक डिटेल वीडियो बना दिया है जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा कि EWS certificate कैसे बनवाते हैं। ओके, तो आप उसे चाहे तो जाके देख सकते हैं। साथ ही जो है वो मैं अगर बात करूँ कि आपका जो है वो सर्टिफिकेट पे वैलिड ईयर जो है, ओके, अगर आप वैलिड ईयर आपके सर्टिफिकेट पे 2022 से लेकर 2023 रहता है, या फिर और साथ में फाइनेंशियल ईयर जो है वो फाइनेंशियल ईयर जो है वो 2021 से लेकर 2022 रहता है, तो आपका कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, या इसके आगे का भी सर्टिफिकेट आपका वैलिड होगा। ओके, तो अगर मैं इसके फॉर्मेट की बात करूँ तो फॉर्मेट भी मैं आपको दिखा देता हूँ ताकि आपको जो है वो यूजुअली आपने देखा होगा फॉर्मेट। ओके, कोई हाई फाई इसका फॉर्मेट नहीं है, जैसा फॉर्मेट यूजुअली आप सभी ने इसका भरा होगा तो आप सभी को मालूम होगा। ओके, तो मैं इसका फॉर्मेट आपको दिखा देता हूँ। तो ये जो है वो एनेक्सर 11 में आपको जो है वो मिल जाएगा और इसको डाउनलोड करने का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हो। ओके, और यहाँ पे आप देखोगे तो इसमें जो है वो कुछ चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि वैलिड ईयर जो है यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है, तो ये वाला जो वैलिड ईयर है ये आपका 2022 और 2023 हो, या फिर अगर आप 31 मार्च के बाद बनवाते हो, मीन्स अगर आप एक अप्रैल 2023 के बाद बनवाते हो तो यहाँ पे जो है वो 2023 2024 होगा। ओके, क्योंकि हो सकता है कि आप वीडियो तब देख रहे हो जब जो है वो एक अप्रैल 2023 के बाद, तो वहाँ पे जो है वो वैलिड ईयर आपका 2023 से 2024 होगा। और नीचे में जो है यहाँ पे एक फाइनेंशियल ईयर भी लिखा गया हुआ है, तो यहाँ पे जो है वो ब्लैंक नहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन ब्लैंक रहेगा मीन्स आप जो फॉर्मेट बनवाओगे तो उस केस में ये 2022 से लेकर 2023 लिखा रहेगा। ओके, तो इस चीज़ को आप लोग समझ लें। और इसके रिगार्डिंग क्या-क्या जो है वो चीज़ें हैं वो भी मैंने आपको प्रोवाइड करा दी हैं, फॉर्मेट ये सभी, और एक वीडियो भी मैंने बना दिया है कि अगर आप सर्टिफिकेट नहीं जानते हो कैसे बनवाना तो वो भी आप बनवा सकते हो। So that's all, that's all for this and thanks for watching the video. If you are having any query then you can definitely comment in the comment box.